प्राइवेट अनाज क्राइव केंदर पर पसरा सन्नाटा जिहां राजकी धान केंदर चलने से प्राइवेट धान केंदर पर सन्नाटा क्योंकि सरकारी धान क्राय केंद्र चलने से वेपारियों की मन मानी ने भी चल पा रही है प्राइविट अनाज क्राय केंद्र दिन प्रती दिन किस्तानों का शोशन करते हैं और किस्तानों के अनाजों को औने पॉने दावों में लेते हैं परकमान समय में प्राविट अनाज क्राय केंद्र पर गेगू 15.50 प्रती किलो चावल मोटा 15.50 प्रती किलो पत्ला चावल 16.50 प्रती किलो धान मोटा 11.00 प्रती किलो धान फसला 12.00 प्रती किलो खरीदा रहा है इस रेट पर अनाज बेचने पर किसान की अनाज पैदा करने की लागत भी नहीं निकलेगी अनाज के दाम कब होने से किसान परिशान है अनाज के दाम कब होने से रवी की फसल की बुआई पर भी इसका अज़र पड़ेगा प्राकाश डेडर्स के मालिक हजारी कसौधर में बताया कि वर्तमान समय में अनाजों की रेट काफी गिरी है जिससे के साथ अनाजों की बिगरी कम कर रही है देखे कफ्तान गंसे दिलिप कमार की जर्बूट चाहरी काको कर ढंसे साय पया सुल पाल में ला बतायग以前 प्लागलस, प्रिया खायक घ सणी पालस साथ 어떡 quickly जर्ब्दो जर्बूद कप्ताश साम अनाजों की चाहती काश सबस्काश जर्बूबूबूब यह कि आड़ बहो है